आज मैं बना रही हूँ गेहूँ के आटे से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इस नाश्ते को आप सुबह के ब्रेकफास्ट में या फिर आप इसे रात के डिनर में भी बना के खा सकते हैं। और इसी के साथ मैं बहुत ही बढ़िया सी चटनी की रेसिपी शेयर करूँगी, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमें लेना है मिक्सी का जार और इसके अंदर हम डालेंगे यहाँ पे प्याज। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, थोड़ा मोटा मोटा करके हम इसके अंदर डाल देंगे। दो छोटी साइज़ के यहाँ पे मैंने आलू लिए हैं, तो इनको भी हम मोटा मोटा करके इसके अंदर डाल देंगे, क्योंकि यहाँ पे इन सभी का हमें पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। और मैं डाल रही हूँ इसी के साथ में यहाँ पे टमाटर, तो यहाँ पे मैंने आधा टमाटर का इस्तेमाल किया है। साथ में हम डालेंगे इसके अंदर थोड़ी सी अदरक और दो से तीन यहाँ पे लहसुन की कलियाँ। अगर आप लहसुन नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमें बिल्कुल बारीक पेस्ट हमें बना के तैयार कर लेना है। पेस्ट हमारा बनके तैयार हो चुका है, तो इसे हम साइड में रख देंगे। और अब यहाँ पे हमें एक बर्तन के अंदर लेंगे यहाँ पे गेहूँ का आटा। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप गेहूँ का आटा लिया है। अब नाश्ते को बहुत और भी अच्छा बनाने के लिए मैं इसके अंदर डाल रही हूँ यहाँ पे एक चम्मच कसूरी मेथी, एक चम्मच यहाँ पे हम डालेंगे सफ़ेद तिल, एक चौथाई चम्मच कलौंजी डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच मैं इसके अंदर डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। अब डालेंगे इसके अंदर हम खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे। सभी को हमें अच्छे से मिला लेना है। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा। अब हमने जो पेस्ट बना के तैयार किया था वो सारा हम इसके अंदर डाल देंगे और इसी पेस्ट से यहाँ पे मैं आटा लगा के तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल टाइट आटा लगा के तैयार कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अच्छे से मैंने इसको गूंथते हुए इसका बिल्कुल टाइट आटा लगा के तैयार कर लिया है। अब थोड़ा सा मैं इसके ऊपर डालूंगी यहाँ पे तेल। तेल डालने से जो हमारा नाश्ता है बहुत ही बढ़िया और सॉफ्ट बन के तैयार होता है। तो आधी चम्मच यहाँ पे मैं तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तेल डालने के बाद में हमें एक बार इसे अच्छे से और गूंथ लेना है। अब इसे हमें ढककर 10 मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे ताकि आटा है वो अच्छे से सेट हो जाए। तब तक कर लेते हैं हम आगे बहुत ही बढ़िया चटनी की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई के अंदर लिया है दो से तीन चम्मच यहाँ पे सरसों का तेल। जब तेल गर्म होगा तो हम इसके अंदर डाल देंगे यहाँ पे टमाटर। तो यहाँ पे मैंने बड़ी साइज का टमाटर लिया है, बीच में से मैंने इसको काट दिया है। पाँच से छः लहसुन की कलियाँ लेंगे और टमाटर को बहुत ही बढ़िया और जल्दी सॉफ्ट करने के लिए मैं डाल रही हूँ इसके अंदर आधी चम्मच यहाँ पे नमक और इसे हमें ढककर दो मिनट के लिए छोड़ देना है। दो मिनट हो चुके हैं, अब इसे हमें पलट देना है और फिर से ढककर एक मिनट के लिए और पकाएंगे। अब एक मिनट हो चुका है और अभी आप देख सकते हैं जो हमारे लहसुन और टमाटर हैं बहुत ही बढ़िया से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो नमक डालने से जो टमाटर का छिलका होता है वो बड़ी आसानी से निकल जाता है।
अब देखिए, टमाटर का छिलका है वो निकल गया है, इसे हम बाहर निकाल देंगे क्योंकि टमाटर का जो छिलका होता है वो कभी गलता नहीं है। अब यहाँ पे हमें टमाटर को अच्छे से मैश कर लेना है। गैस को यहाँ पे मैंने बंद कर दिया है और टमाटर और लहसुन को हमें फोक से अच्छे से मैश कर लेना है। अब ये देखिए, बड़ी आसानी से मैश हो चुके हैं। तो अब हम चटनी के अंदर डालेंगे यहाँ पे एक बारीक कटा हुआ इसके अंदर है प्याज। तो मीडियम साइज़ का यहाँ पे मैंने प्याज लिया है। साथ में खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और दो बारीक कटी हुई यहाँ पे मैंने तीखी वाली मिर्च ली है। एक चौथाई चम्मच में लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और एक चौथाई चम्मच में इसके अंदर डाल रही हूँ काला नमक। सभी को हमें अच्छे से मिला लेना है। अब ये देखिए, बहुत ही बढ़िया हमारी चटनी बनके तैयार हो चुकी है। अब इसे हम साइड में रख देंगे और तब तक कर लेते हम आगे नाश्ते की तैयारी। दस मिनट हो चुके हैं और आटा भी हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। तो एक बार इसे हमें अच्छे से गूँथ लेना है। जब आटा अच्छे से गुथ जाएगा तो हम इसके यहाँ पे दो लोइयाँ बनाएँगे। तो यहाँ पे मैं दो बड़ी बड़ी साइज़ की लोइयाँ बना रही हूँ। अब ये देखिए, दो लोइयाँ हमारी बनके तैयार हो चुकी हैं। तो अब यहाँ पे हमें थोड़ा सा सूखा आटा लेना है और एक लोई को हमें यहाँ पे रख देना है और अच्छे से इसको बेल लेना है। ना ही इसे ज़्यादा मोटा बेलना है और ना ही ज़्यादा इसे पतला बेलना है। जैसे हम पूड़ियों के लिए आटा लगाते हैं और वैसे बेलते हैं, बस वैसे ही हमें इसको बेल के तैयार करना है। अब ये देखिए, बेल के हमें इसको तैयार कर लिया है। तो अब यहाँ पर मैं कटोरी की सहायता से इसे थोड़ा गोल गोल ही काट के तैयार कर रही हूँ। आप चाहें तो बेलन से वैसे भी बेल के तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं कढ़ाई के अंदर थोड़ा तेल गरम कर लिया है। जब तेल गर्म हो जाएगा तो यहाँ पे हमें एक एक पूड़ियाँ बना के इसकी तैयार कर लेंगे। अब ये देखिए कितनी बढ़िया फूली फूली हमारी पूड़ियाँ बन के तैयार हो चुकी हैं। तो इसी तरीके से हम सारा नाश्ता हम बना के तैयार कर लेंगे और फिर इसे हम सर्व करेंगे चटनी के साथ में जो हमने बना के तैयार की थी। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा, क्योंकि ऐसी मैं रोज़ अच्छी अच्छी रेसिपी आपके साथ में शेयर करती रहती हूँ। और कमेंट करके हमें ये भी ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की ये नाश्ते की रेसिपी कैसे लगी और इस नाश्ते को आप सुबह भी बना के तैयार कर सकते हैं और रात को डिनर में भी इसे बना के इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है, तो ट्राई ज़रूर करिएगा।